नमस्कार, आज हम डिस्कस करेंगे HIMACHAL PRADESH GK के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। आपको पता है कि पीजीटी का पेपर जो आपका है ना, पीजीटी का PAPER 1 जो आपका रहने वाला है, PAPER 1 में क्या होगा, PAPER 1 में 30 नंबर की जो है वो HP GK पूछी जाएगी, मतलब 15 क्वेश्चन जो है वो HP GK के होंगे। हम पूरी पूरी कोशिश कर रहे हैं कि HP GK जो है वो आपकी 100% ठीक हो सके, एटलीस्ट 100 नहीं तो 80-90 तो ठीक हो ही सके, क्योंकि बहुत ज़्यादा मायने रखेगा PAPER 1। जब PAPER 2 में जो है वो नंबर जो है वो क्लैश कर जाएंगे। तो देखिए सबसे पहला क्वेश्चन हमारे पास क्या है, बोलते हैं which of the following glaciers is in Kangra district of HIMACHAL PRADESH। तो बोलते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा हिमनद ग्लेशियर जो है वो HIMACHAL PRADESH के कांगड़ा जिले में जो है वो स्थित है। देखो अगर हम HIMACHAL PRADESH में ग्लेशियर्स की बात करते हैं ना, तो ये सारी चीज़ें याद नहीं रह सकती एक बारी में। इनको क्या है, जो मोटे मोटे तौर पर जब आप बार बार पढ़ते हैं तो कुछ चीज़ें तो याद हो जाती हैं, परंतु कुछ चीज़ें याद नहीं रहेंगी, तो उनको बार बार रिवाइज़ करना ही एक बेटर मेथड है। हमारे पास चार ऑप्शंस दिए गए हैं, पाचा, कुल्टी, समुद्री और नन ऑफ these. हम हर एक ग्लेशियर को जो है वो डिस्कस करते हैं। सबसे पहले है पाचा ग्लेशियर हमारे पास दिया हुआ। पाचा ग्लेशियर कहाँ पर पड़ता है? देखो ये ग्लेशियर ना लाहौल स्पीति की चंद्रा वैली में जो है वो पड़ता है। ये आपने ध्यान रखना है कि चंद्रा वैली में ये पाचा ग्लेशियर पड़ता है। कुल्टी ग्लेशियर की बात करें तो कुल्टी ग्लेशियर भी जो है वो चंद्रा वैली में ही पड़ता है। अगर हम समुद्री ग्लेशियर की बात करें तो समुद्री ग्लेशियर ये भी चंद्रा वैली में ही पड़ता है, लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में ही पड़ता है। फिर तो ये आपने तीनों के तीनों ग्लेशियर ध्यान रखने हैं कि ये कहाँ पर पड़ते हैं, चंद्रा वैली ऑफ लाहौल स्पीति में जो है वो पड़ते हैं। तो इनमें से कोई सा भी ग्लेशियर ऐसा नहीं है जो कांगड़ा जिले में जो है वो पड़ता है। तो option D none of these जो है वो सही आंसर हो जाएगा। अक्सर होता क्या है कि नन ऑफ these की तरफ ध्यान ही कम जाता है जब हम पेपर में बैठते हैं, तो इन चीज़ों को नोट करें। अब दूसरी बात आपने ध्यान रखनी कि चंद्रा वैली में क्या ये तीन ही ग्लेशियर है? नहीं, चंद्रा वैली में और भी ग्लेशियर जो है वो स्थित हैं, जैसे कि छोटा शिगड़ी। शिगड़ी का मतलब ही ग्लेशियर होता है, ठीक है, ये आपने ध्यान रखना है कि छोटा शिगड़ी, तो शिगड़ी का मतलब पूछ लिया जाए तो वो ग्लेशियर ही होता है। कुल्टी हो गया, कुल्टी के अलावा पाचा हो गया, पाचा के अलावा गेफांग ग्लेशियर यहाँ पर पड़ता है। एक सिल्ली ग्लेशियर है, S H I L E, Silli glacier भी यहाँ पर जो है वो पड़ता है, तो वो भी आपने ध्यान रखना है। आपने ध्यान रखना है कि एक तपन ग्लेशियर है, टी ए पी एन, ये ग्लेशियर भी जो है वो चंद्रा वैली में जो है वो पड़ता है। और इतने काफ़ी हैं ग्लेशियर, चंद्रा, चंद्रा वैली के ग्लेशियर्स हमने जान लिए, वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं आपके लिए, तो इतने ही डिस्कस करते हैं। वैसे HIMACHAL PRADESH का सबसे बड़ा ग्लेशियर तो आपको पता है ना कौन सा है, वो है बड़ा शिगड़ी ग्लेशियर, ठीक है। बड़ा शिगड़ी एक ग्लेशियर है HIMACHAL PRADESH में, जो कि सबसे बड़ा ग्लेशियर HIMACHAL PRADESH में है। ये भी चंद्रा वैली में ही स्थित है, लाहौल स्पीति में। चेनाब नदी को भी ये पानी प्रोवाइड करवाता है। और बड़ा शिगड़ी ग्लेशियर जो है वो मोर देन 25 किलोमीटर लॉन्ग जो है वो है। और इसकी अगर हम विड्थ की बात करें तो 3 किलोमीटर जो है वो अप्रॉक्सीमेटली इसकी विड्थ है। ये आप नोट करना था। अगला क्वेश्चन देखिए, हम बोलते हैं which district of HIMACHAL PRADESH has the lowest literacy rate among females according to 2011 census. आप बोलेंगे यार पिछली बार तो डिस्कस किया था, एक बार इस बार फिर से इसी क्वेश्चन को डिस्कस कर रहे हैं। नहीं, पिछली बार हमने पुरुषों का डिस्कस किया था, अब इस बार हम महिलाओं का डिस्कस कर रहे हैं। पुरुषों और महिलाओं का दोनों का ही इंपॉर्टेंट है। जब पुरुषों का exam में पूछ लिया गया तो क्यों ना महिलाओं का ही पूछ लिया जाए, एग्जामिनर ऐसा भी तो सोच सकता है कि ये एक चीज़ रह गई थी।
तो इसका सही आंसर जो है चंबा ही जो है वो रहने वाला है। ऑप्शन ए सही आंसर हो जाएगा। चंबा में ही जो है वो महिलाओं का साक्षरता दर जो है वो सबसे कम है। अगर हम बात करते हैं ना ओवरऑल HIMACHAL PRADESH की, मैं फिर से डाटा को रिवाइज करवा रहा हूँ, अगर पिछली बार नोट कर लिया है तो ठीक है, नहीं तो अभी इस बार का देख लेना। बोलते हैं हिमाचल पूरा, हिमाचल का जो पूरा जो हिमाचल का लिटरेसी रेट है वो है 82.80%। इसमें से मेल लिटरेसी रेट आता है और फीमेल लिटरेसी रेट जो है वो आता है। मेल लिटरेसी रेट जो है वो HIMACHAL PRADESH का है 89.5% और फीमेल लिटरेसी रेट है 75.9%। ये भी आपने ध्यान रखना है। मेल लिटरेसी रेट में अगर हम बात करें कि सबसे अधिक लिटरेसी रेट कहाँ का है और सबसे कम लिटरेसी रेट कहाँ का है, तो मेल लिटरेसी रेट जो है वो सबसे कम है कहाँ का, चंबा डिस्ट्रिक्ट का। 82.6% जो है वो चंबा का लिटरेसी रेट है पुरुषों का, ये आपने ध्यान रखना है। और सबसे अधिक कहाँ का है, जो हम मेल लिटरेसी की बात कर रहे हैं तो वो है हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट का 94.4%, ये आप ध्यान रखना। अब महिलाओं की ओर आ जाते हैं। महिलाओं का जो लिटरेसी रेट है ना वो है चंबा डिस्ट्रिक्ट में कितना, 61.7%, 61.7% महिलाओं का है। और दूसरी है, और अगर हम बात करते हैं सबसे कम, और ये तो हमने कम जान लिया ना, सबसे ज़्यादा वाला हम डिस्कस करें तो वो कहाँ पर है, वो है आपका डिस्ट्रिक्ट हमीरपुर में ही 82.6% जो है वो है, ठीक है, 82.6% है। लाहौल स्पीति को लेकर कंफ्यूज होता है तो अब वो कंफ्यूजन नहीं रहना चाहिए आपका कि लाहौल स्पीति में महिलाओं का साक्षरता दर सबसे कम होगा। नहीं, लाहौल स्पीति में साक्षरता दर सबसे कम नहीं है HIMACHAL PRADESH में। सबसे कम साक्षरता दर जो है वो HIMACHAL PRADESH में चंबा डिस्ट्रिक्ट में ही आता है और सबसे ज़्यादा लिटरेसी रेट जो है वो हमीरपुर का है। लाहौल स्पीति का तो 76% है और चंबा का 72% है, ये भी ध्यान रखना था आपने। तो मैंने सारा डाटा बता दिया। ऑब्वियस ही बात है कि एकदम से तो याद नहीं रहेगा, लिखना ही पड़ेगा कहीं ना कहीं पर, अगर लिखा हुआ है तो ठीक बात है। आगे बोलते हैं at which place does Tirthan stream join the Beas river. Tirthan देखो ब्यास की एक सहायक नदी है, परंतु परंतु पूछते हैं कि कहाँ पर ये ज्वाइन करती है भाई, ये हमें बताओ, हमें क्या लेना देना किसकी सहायक नदी है। तो बोलते हैं कि तीर्थन जो है ना वो कहाँ पर ज्वाइन करती है ब्यास को, वो लारजी नामक स्थान पर जो है वो ज्वाइन करती है। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। लारजी अगर नहीं पढ़ा होता ना तो लारजी की तरफ कभी ध्यान ही नहीं जाता, क्योंकि आप बोलेंगे यार लारजी तो एक अलग से सहायक नदी है, यहाँ पर तो इसका तो अलग ही है कुछ नहीं। लारजी जो है, लारजी आपने ध्यान रखना है कि तीर्थन जो है वो लारजी में जो है वो ज्वाइन करती है ब्यास को, ये आपने नोट करना था। और तीर्थन के बारे में एक और बात ध्यान रखें, कई बार पूछा जाता है कि ब्यास की तो सहायक नदी है परंतु कौन से डिस्ट्रिक्ट में है, तो कुल्लू में जो है ये ब्यास की एक सहायक नदी है। कुल्लू में जो है वो ब्यास की सहायक नदी है। और यहाँ से आपने ध्यान रखना है कि ऑफशॉट है ग्रेट और मेन हिमालय की, ये भी तो इम्पोर्टेंट ही है। और साउथ ईस्ट ऑफ कुल्लू में जो है ये है, ये भी इम्पोर्टेंट ही है, वैसे लिख लेना इसको भी, बस इतना सा काफ़ी है लारजी के बारे, ब्यास के बारे, तीर्थन के बारे में सॉरी।
अभी हम बात करते हैं ब्यास की और भी तो सहायक नदियाँ हैं, वो कौन कौन सी हैं। तो देखो ब्यास की इंपॉर्टेंट सहायक नदियों में जो है वो कौन कौन सी आती हैं। एक तो गज इसकी इंपॉर्टेंट सहायक नदी है, एक इसकी हारला इंपॉर्टेंट सहायक नदी आती है, एक इसकी बाणगंगा इंपॉर्टेंट सहायक नदी आती है। बाणगंगा के अलावा लूणी इसकी एक सहायक नदी है, लूणी के अलावा मानूनी इसकी एक सहायक नदी है, मानूनी आपने ध्यान रखना है। मानूनी के अलावा जो है पार्वती तो है ही, सैंज भी है, सैंज ऑप्शन में भी दिया है, सैंज भी इसकी एक सहायक नदी है, और उहल भी जो है वो इसकी एक सहायक नदी है, उहल भी आपने ध्यान रखना है। अभी तो हमें ब्यास नदी के बारे में ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट ध्यान रखना चाहिए कि ब्यास नदी HIMACHAL PRADESH में आफ्टर ऑल बहती कितने किलोमीटर है जी, क्योंकि एग्जामिनर क्या करता है ना, कई बार बड़े सिंपल सा क्वेश्चन पूछ लेता है और सिंपल सा क्वेश्चन डाटा होता है, ध्यान रहता नहीं। ब्यास नदी जिसका वैदिक नाम अर्जिक्या है वो HIMACHAL PRADESH में जो है वो दो सौ छप्पन किलोमीटर जो है वो बहती है, यानी कि 256 किलोमीटर आपने ध्यान रखना है। अर्जिक्या इसका वैदिक नाम है, वो तो आपको याद रह जाएगा। और आपने ब्यास के बारे में कुछ ध्यान रखना है तो ब्यास के बारे में ये ध्यान रखना है कि ब्यास से निकलती कहाँ से है। ब्यास देखो कहाँ से निकलती है, रोहतांग दर्रे के समीप जो है कहीं से निकलती है, ये आपने ध्यान रखना है। और दूसरा आपने क्या ध्यान रखना है कि ब्यास किस किस जिले में होकर बहती है। देखो ब्यास मंडी में भी जाती है, कांगड़ा में भी जाती है। अब ब्यास जो है ना वो बजौरा के समीप मंडी में प्रवेश करती है और संधोल के समीप ये कांगड़ा में प्रवेश करती है, ये भी इंपॉर्टेंट है। तो ये बड़े ही बेसिक क्वेश्चन हैं, परंतु बेसिक क्वेश्चन ही exam में कई बार गलत हो जाते हैं। तो ये छोटा सा exam है, एक पचास नंबर का, पचास तो क्वेश्चंस होंगे, तो इसमें ना मिस नहीं कर, कर सकते कुछ भी। हम ना टफेस्ट सिचुएशन के लिए तो तैयार होंगे ही होंगे, टफेस्ट सिचुएशन के लिए हमें तैयार होना है, परंतु हम एक आसान पहलू को भी पीछे नहीं रख, रख सकते। कई बार ऐसा होता है कि ऐसा सोच के चलते हैं कि टफ पेपर आएगा, टफ टफ पढ़ने के चक्कर में आसान चीज़ों को याद ही नहीं करते। अगला क्वेश्चन देखें, बोलते हैं which one of the following hot water spring is in Kullu district of HIMACHAL PRADESH. तो बोलते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा गर्म पानी का चश्मा HIMACHAL PRADESH के कुल्लू जिले में स्थित है। अगर हम बात करते हैं ना गर्म पानी के चश्मों की, तो HIMACHAL PRADESH में गर्म पानी के चश्मे हैं। और अगर हम बात करते हैं कि कुल्लू ज़िले में, तो ज़्यादातर कुल्लू ज़िले में भी हमें देखने को मिलते हैं कि कुल्लू ज़िले में ही जो है ये ज़्यादातर है। कसोल जो है वो कुल्लू में पड़ता है, ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर हो जाएगा। चलो जी ठीक है, कसोल कुल्लू में पड़ता है। बड़े ही बेसिक से जो आपने पढ़े होंगे वो कौन से पढ़े होंगे, आपने एक मणिकर्ण पढ़ा होगा जो कुल्लू में जो है वो पड़ता है। मणिकर्ण के अलावा कसोल आपने पढ़ लिया। कसोल के अलावा आपने ध्यान रखना है कि एक राहला वो पर वाटरफॉल है, वो कहाँ पर पड़ता है, वो भी कुल्लू में पड़ता है, मनाली के समीप जो है वो कहीं पर है। खीर गंगा जो है ये भी जो है वो कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में ही पड़ता है। वशिष्ठ पानी का स्रोत हो गया, चश्मा हो गया, ये भी जो है वो कुल्लू में पड़ता है। कई बार एग्जामिनर पूछ लेता है कि जो वशिष्ठ है ना, वशिष्ठ कौन सी नदी के किनारे स्थित है, तो वशिष्ठ आपने ध्यान रखना है कि ये ब्यास नदी के किनारे जो है वो स्थित है। यहाँ पर दिया गया है जियोरी, जियोरी कहाँ पर स्थित है, तो जियोरी जो है ना वो अनु नाले के पास स्थित है। और शिमला, कहीं बार शिम, कहीं पर शिमला लिखा होता है, कहीं पर किन्नौर लिखा होता है, तो परंतु शिमला मैंने पढ़ा कहीं पर, तो शिमला ही अभी मानकर चलते हैं, कहीं पर मैंने किन्नौर भी पढ़ा है वैसे तो।
तो ना आपने बॉर्डर जैसा मान लेना है ये एक तरह से, क्योंकि कहीं पर किन्नौर लिखा गया है तो किन्नौर मान ले, कहीं पर शिमला लिखा गया है तो शिमला मान ले ना, इस तरह से लिखा गया है अलग अलग किताबों में। अगर हम बात करते हैं सलोल की, तो सलोल भी जो है वो पानी का एक स्रोत है और सलोल कहाँ पर स्थित है? ये डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में स्थित है। इसकी डिस्कवरी जो था वो किसके द्वारा की गई थी? कैप्टन ए कॉलमैन के द्वारा जो था वो इसकी डिस्कवरी की गई थी। एक बार एग्जामिनर ने ये पूछ लिया था exam में, ALLIED SERVICES के exam में, कि तत्तापानी जो है वो कहाँ पर पड़ता है। तत्तापानी जो है ये भी पानी का स्रोत है। यहाँ पर जब पवित्र स्नान होते हैं तो काफ़ी लोग जो हैं वो यहाँ पर जाते हैं। मंडी में जो है ये पड़ता है तत्तापानी, ये नोट करना है। अगला क्वेश्चन देखते हैं जी, हमारे पास क्या पूछा गया है नेक्स्ट क्वेश्चन में। कसोल तो हो गया यहाँ पर। अगले क्वेश्चन में पूछते हैं around which period was Chamba princely state founded. अगर तो आपने पढ़ी होगी चंबा की हिस्ट्री डिटेल में तो तब आप फटाफट बता देंगे। अगर नहीं पढ़ी होगी, सिर्फ इतना ही पढ़ा होगा कि मेरू वर्मन ने जो है वो चंबा की स्थापना की है, तब थोड़ी सी दिक्कत हो सकती है। अब आपने ध्यान रखना है कि चंबा की स्थापना राजा मेरू वर्मन के द्वारा की गई थी, परंतु की गई थी 550 से 600 एडी के बीच में। ऑप्शन ए जो है वो सही आंसर हो जाएगा। 550 टू 600 एडी के बीच में जो था वो इसकी स्थापना की गई थी। चंबा की बात कर लेते हैं। चंबा की स्थापना राजा मेरू वर्मन के द्वारा की गई और कब की गई? ये 550 ईस्वी में की गई। सूर्यवंशी राजा जो था वो ये हुआ करते थे, ये भी नोट करना है आपने। चंबा के राजा आए आदित्य वर्मन, ये लगभग लगभग 620 ईस्वी के आसपास आए थे और इनके द्वारा सबसे पहले ना वर्मन की उपाधि जो था वो धारण की गई थी। वर्मन की उपाधि जो आप चंबा के राजाओं के नाम के पीछे देखते हैं, जैसे कि मुशान वर्मन, साहिल वर्मन, इन राजाओं के तो सबसे पहले ये उपाधि आदित्य वर्मन के द्वारा धारण की गई थी, ये कहा जाता है। चंबा के राजा मेरू वर्मन जो हुए ना, ये काफ़ी प्रसिद्ध हुए। अभी आपने मणि, आपने यहाँ क्या देखा कि मणिमहेश यात्रा हुई, मणिमहेश मंदिर है, तो ये मंदिर जो था वो मेरू वर्मन के द्वारा ही भरमौर में जो था वो बनाया गया था। लक्षणा देवी मंदिर चंबा के इनके द्वारा बनाया गया है। छतराड़ी मंदिर जिसको शक्ति, छतराड़ी मंदिर जो शक्ति देवी के मंदिर के नाम से भी प्रसिद्ध है, वो भी जो है वो कहाँ पर स्थित है? चंबा में ही जो है वो स्थित है। तो ये राजा मेरू वर्मन के द्वारा ही बनाया गया था। चंबा के राजा साहिल वर्मन आए, जिनके द्वारा चंबा शहर की स्थापना करवाई गई। इसमें भी कन्फ्यूजन हो जाता है। जब पुराना चंबा हुआ करता था ना, मतलब जब राजा मेरू वर्मन के कार्यकाल के दौरान चंबा हुआ करता था, तो उस टाइम ना वो भरमौर, भरमौर से जो था वो रूल किया जाता था। भरमौर के ये सबसे शक्तिशाली राजा हुए, परंतु राजा साहिल वर्मन आए, उनकी बेटी का नाम चंपावती था, उन्होंने जो था वो चंबा शहर का नाम रख दिया और उसके बाद चंबा से जो था वो शासन होने लगा। और राजा साहिल वर्मन के कार्यकाल के दौरान जो था वो चंद्रशेखर मंदिर, चंद्रगुप्त मंदिर, कामेश्वर मंदिर, ये मंदिर जो था वो बनाए गए थे। ये भी आपने ध्यान रखना है। चंबा के वैसे तो लिस्ट बहुत लंबी है चंबा के राजाओं की, हमने बलोखरा सीरीज में डिस्कस कर रखी है। अगर चंबा की पूरी हिस्ट्री आपने देखनी होगी तो चंबा डिस्ट्रिक्ट हमने कवर कर लिया है। अब हम मुख्य रूप से बात करते हैं कि क्या क्या है आपको याद रखना है। चंबा के राजा हुए जो अकबर के समकालीन हुए, उनका क्या नाम था? तो चंबा के राजा जो अकबर के समकालीन थे वो प्रताप सिंह थे, प्रताप सिंह वर्मन पूरा नाम था, वो आपने ध्यान रखना है। चंबा के एक ऐसे राजा हुए जिनको औरंगजेब के द्वारा जो था वो ऑर्डर दिया गया कि भाई तू जा और जितने भी मंदिर हैं तेरी रियासत में उन सभी को जो है वो नष्ट कर दे। उन राजाओं ने जो था वो ऑर्डर मानने से इनकार कर दिया था, वो थे चंबा के राजा चतर सिंह। ये आपने ध्यान रखना है। थोड़ा सा टफेस्ट सिचुएशन के लिए अगर हम तैयार रह जाएं तो चंबा का शासक कौन था जब 1857 का विद्रोह हुआ था? तो वो राजा श्री सिंह जो था वो हुआ करते थे।
वो जो था वो 1857 के दौरान जो था वो शासक हुआ करते थे। अब चंबा में जो था वो डाकघर खोला गया था श्री सिंह के कार्यकाल के दौरान, पूछ लेंगे कि कब खोला गया था, तो वो 1863 में जो था वो खोला गया था पोस्ट ऑफिस यहाँ पर, ये आपने नोट करना है। अब ध्यान रखना है कि चंबा में भूरी सिंह म्यूजियम है, ये भूरी सिंह म्यूजियम बहुत बार exam में पूछा गया है, इसकी स्थापना कब की गई थी ये पूछा गया है। 1908 में था वो चंबा के भूरी सिंह म्यूजियम की स्थापना की गई थी। चंबा के राजा भूरी सिंह के नाम पर ही जो था उसका नाम रखा गया था। और चंबा के राजा लक्ष्मण वर्मन हुआ करते थे। लक्ष्मण वर्मन की अगर हम बात करें तो लक्ष्मण वर्मन चंबा के जो था वो अंतिम शासक जो था वो हुआ करते थे, ये भी आपने यहाँ से ध्यान रखना है। तो ये चंबा के बारे में हो गया, अभी कोई डाउट तो नहीं बचा, होपफुली डाउट क्लियर हो गए होंगे। ठीक है, तो सारा हमने डिस्कस कर लिया। अब सारी हिस्ट्री तो एक बार में डिस्कस नहीं होगी, मुख्य बिंदु हमने जान लिए। आगे बोलते हैं what is the theme of ballads of Buraha dance. तो बुराहा डांस कहाँ पर परफॉर्म किया जाता है वो भी हम जानेंगे। पहले बताइए कि बुढ़ा नृत्य जो होता है उसकी विषय वस्तु क्या है, वो कौन सी थीम के ऊपर जो है वो होता है। ये कौन सी थीम के ऊपर होता है? ये होता है जो heroic deeds of in battles होती है ना, बैटल्स जो हुई हैं ना पहले की जिनमें हीरोज रहे हैं, उनके ऊपर जो है वो एक तरह से ये बेस्ड होता है। चंबा के अगर हम डांसेस की, सॉरी चंबा नहीं, अगर हम डांसेस की बात करें, खासकर बुढ़ा डांस से स्टार्ट करें, तो हमें क्या जानने को मिलता है डांसेस के बारे में। इंपॉर्टेंट बिंदु जो हमें डांसेस के बारे में जानने को मिलते हैं कि ये जो बुढ़ा डांस है ये सिरमौर में जो है वो परफॉर्म किया जाता है। सिरमौर में ही जो है वो हमें एक रासा करके डांस देखने को मिलता है, रासा यहाँ पर देखने को मिलता है। हमें बिरसू भी जो है वो सिरमौर में देखने को मिलता है, बिरसू सिरमौर में देखने को मिलता है। और ये जो बुरा हुआ बुढ़ा हुआ ये जो है वो हीरोइक डीड्स जो होती हैं बैटल्स में उसके ऊपर जो है वो प्रदर्शित किया जाता है। उस तरह की बैटल्स इसमें दिखाई जाती हैं। आपको पता है कि ये तो आपको पता ही होगा ना कि साठा और पाशा क्या है। साठा और पाशा ना दो ग्रुप हैं, जिसमें ना एक ग्रुप खुद को मानता है कि वो कौरवों की ओर से है, दूसरा ग्रुप खुद को मानता है वो पांडवों की ओर से है। और उसमें ना वो उसी तरह की बैटल्स अब दिखाते हैं कि साठा और पाशा जिस तरह से कौरव पांडव लड़े थे ना, तो उस तरह से वो दिखाया जाता है साठा पाशा में। धनुष धनुष उनके पास होते हैं, उस तरह से वो परफॉर्म उसको करते हैं। बुढ़ा में अगर हम बात करें ना तो बुढ़ा लोक नृत्य जो है वो दिवाली और जो और भी फेस्टिवल कोई होते हैं उन फेस्टिवल्स के ऊपर जो है ये परफॉर्म किया जाता है। किस तरह से परफॉर्म किया जाता है तो इसमें 10-15 आदमियों की एक टोली बनाई जाती है और 4-5 आदमी जो होते हैं वो वाद्य यंत्र जो है वो यहाँ पर बजाते हैं। और इसमें ना ये जो वीर गाथाएँ होती हैं ना उनको गाया जाता है फिर। तो इस तरह से ये होता है बूढ़ा डांस। पता चल गया ना, अब तो कन्फ्यूजन नहीं रहा होगा सिरमौर के डांस के बारे में। और कथड़ी हम जानें तो कथड़ी जो है वो कुल्लू का है। किन्नौर में अगर हम जानें तो किन्नौर में कयांग बयांग बयांगचू परफॉर्म की जाते हैं। कयांग बाक्यांग बयांगचू। लाहौल स्पीति की बात करें तो लाहौल स्पीति के शांद और शाबू बहुत फेमस हैं, वो भी आपने ध्यान रखने हैं। जस्ट रिवाइज करवाना इंपॉर्टेंट है आपके लिए, अगर पढ़ भी लिया है। आगे बोलते हैं in which district of Himachal Pradesh is Nargu wildlife sanctuary situated. तो बोलते हैं कि HIMACHAL PRADESH के किस जिले में ये नारगू वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो स्थित है। अब वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपको पता होगा कहाँ पर स्थित है, ये मंडी जिले में जो है वो स्थित है। ऑप्शन बी जो है वो सही आंसर है। अब मंडी जिले में वाइल्ड लाइफ सेंचुरी स्थित है, आपने ध्यान रखना है कि मंडी जिले में और कौन कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज जो है वो स्थित है।
ठीक है, एक रिवीजन मैं आपका कराता हूँ कि शिकारी देवी एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है। तो शिकारी देवी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो कहाँ पर पड़ती है? वो पड़ती है मंडी जिले में। हमने पिछले कल ही जाना था कि शिकारी देवी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कितने एल्टीट्यूड पर स्थित है, कितनी ऊंचाई पर जो है ये स्थित है। अभी आपका रिवीजन होगा, आप कमेंट करके जो है वो बताएंगे। ये जो नारगू वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ना, तो किताबों पर लिखा गया है कि 1962 में जो है वो उसकी स्थापना की गई थी। शिकारी देवी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की स्थापना भी 1962 में ही मानी जाती है। अलग अलग ज़िलों की वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज़ के बारे में अगर हम बात करें तो देखो हमारे पास जो है वो डिस्ट्रिक्ट कुल्लू सबसे पहले दिया गया है। तो डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में कौन कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज आती हैं? डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में कंवर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो आती है, ये आपने ध्यान रखनी है। डिस्ट्रिक्ट कुल्लू की ही अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो है वो कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आती है और यहाँ पर तीर्थन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी आती है डिस्ट्रिक्ट कुल्लू में। डिस्ट्रिक्ट कुल्लू की अगर हम बात करें तो यहाँ पर ग्रेटर हिमालयन नेशनल पार्क भी आता है। यहाँ पर काइस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी जो है वो आती है। ग्रेटर हिमालयन नेशनल पार्क है, यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट में भी शामिल किया जा चुका है और 2014 में इसको यूनेस्को की हेरिटेज लिस्ट में शामिल किया गया था। और बिलासपुर की अगर हम जानें तो बिलासपुर में कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आती है? एक तो गोविंद सागर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गया, उसको वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो बोल दिया जाता है। नैना देवी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गया, नैना देवी माता का मंदिर भी है, नैना देवी की पहाड़ियाँ भी हैं, तो वही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी उस साइड की होगी जिस साइड पहाड़ियाँ हैं। अगर हम बात करें सोलन डिस्ट्रिक्ट की, तो सोलन डिस्ट्रिक्ट में इंपॉर्टेंट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आती है। सोलन डिस्ट्रिक्ट में कौन सी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आती है? एक तो चायल, चायल यहाँ पर एक वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो आती है। सोलन डिस्ट्रिक्ट में ही जो है वो दारला घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी आती है और मजथाल वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी जो है वो आती है। Majthal wild life sanctuary important है, ये आपने ध्यान रखना है। HIMACHAL PRADESH की जो सबसे छोटी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है वो है सिल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी और सिल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो कहाँ पर स्थित है? ये डिस्ट्रिक्ट सोलन में जो है वो स्थित है, ये आपने ध्यान रखना है। और सबसे बड़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी HIMACHAL PRADESH की कौन सी है? सबसे बड़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी HIMACHAL PRADESH की किब्बर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और किब्बर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो कहाँ पर स्थित है? वो लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में जो है वो पड़ती है। ये वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज के बारे में एक अच्छा रिवीजन हो गया। अगले क्वेश्चन में देखें क्या बोलते हैं। बोलते हैं which of the following hydro power project is in Sutlej river basin. तो बोलते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी जल विद्युत परियोजना सतलुज नदी तट पर स्थित है। अगर देखो आपको और भी क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं, पूरी की पूरी टेस्ट सीरीज पीजीटी के लिए प्रैक्टिस करनी है, तो उसका लिंक मैं नीचे कमेंट बॉक्स में दे दूंगा, है ना। पीजीटी की टेस्ट सीरीज हमने शेड्यूल्ड वे में चलाई है और आपको बहुत अच्छा रिवीजन हो जाएगा। पहले आप एक टेस्ट प्रैक्टिस करेंगे, उसके बाद आपको कमियां लगेंगी, फिर दूसरा टेस्ट एज पर शेड्यूल होगा, फिर आप उस टेस्ट को देंगे तो कमियां दूर हो जाएंगी थोड़ी सी, फिर तीसरे टेस्ट को देंगे तो और कमियां दूर होंगी, चौथे टेस्ट को देंगे और कमियां दूर होंगी। इस तरह से टोटल बारह टेस्ट जो हैं वो आपके होंगे पीजीटी में। तो लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देता हूँ। एक थोड़ा सा टाइम मैं आपका लूँगा। अगर आप यूपीआई से पेमेंट करते हैं ना टेस्ट सीरीज़ की, तो यूपीआई से पेमेंट मत करना, आप कार्ड से पेमेंट कर देना। अगर आपके पास यूपीआई एक फाइनल ऑप्शन है ना, तो हमें ईमेल कर देना, हम आपको ईमेल पर जो है वो एक नंबर दे देंगे, क्योंकि यूपीआई में ना जो लिंक दिया गया है उसमें थोड़ी सी दिक्कत आ रही है, तो कार्ड से आप जैसे मर्जी पेमेंट करें, कार्ड से आप कर सकते हैं, परंतु यूपीआई को अवॉइड करने की ही कोशिश करें कि वहाँ से अवॉइड कर दें। अगर यूपीआई से पेमेंट करना है तो हमें ईमेल कर दें। इन केस ऑफ एलाइड भी ऐसा ही है। चलो क्वेश्चन देखते हैं, बहुत टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। बोलते हैं निम्नलिखित में से कौन सी जल विद्युत परियोजना सतलुज नदी तट पर है। अगर हम गज की बात करें, मैं स्टार्टिंग में ही बताया था कि गज ब्यास की सहायक नदी है, तो गज तो ब्यास की सहायक नदी हो गई। थिरोट की बात करें तो थिरोट हमने क्या पढ़ा है कि चंद्रा और भागा नदियां जो है ना, चंद्रा और भागा नदियों का थिरोट नाला जो है वो मुख्य रूप से इनको पानी प्रोवाइड कराता है। तो ये चंद्रा भागा में आ गया, मतलब लाहौल स्पीति साइड में आ गया, तो ये भी गलत हो जाएगा, ये भी गलत हो जाएगा। हमारे पास कौली करके जो है वो बचा। कौली जो है ये हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट भी है और ये जो है ना ये ब्यास की सहायक नदी भी है और ब्यास रिवर बेसिन पर ही है, डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा में ये स्थित है, तो ये भी गलत हो जाएगा। ऑप्शन नन ऑफ these हो गया, नन ऑफ these, क्योंकि ऑप्शन डी सही आंसर है, नन ऑफ these. अगर हम बात करते हैं पहले कौली हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट कितने मेगावाट का है, तो ये 12 मेगावाट की जो है वो परियोजना है। Himachal Pradesh state electricity board limited जो है वो इसको एग्जीक्यूट करता है। गज परियोजना जो है ये दस दशमलव पाँच जीरो मेगावाट की परियोजना है, यही Himachal Pradesh state electricity board limited ही इसको एग्जीक्यूट करता है। हमारे पास एक और परियोजना जो है वो यहाँ पर बचती है, कौन सी, थिरोट परियोजना। तो थिरोट परियोजना जो कि चंद्रभागा रिवर बेसिन पर जो है वो आती है, ये कितने मेगावाट की परियोजना है? थिरोट भी एक परियोजना है ना, तो थिरोट परियोजना लाहौल स्पीति डिस्ट्रिक्ट में जो है वो होती है और ये लगभग लगभग चार दशमलव पाँच जीरो मेगावाट की परियोजना है। और इसको कौन एग्जीक्यूट करता है, तो ये भी Himachal Pradesh state electricity board limited के द्वारा ही एग्जीक्यूट की जाती है। पता चल गया ना सब सबका सब, अब तो कोई कन्फ्यूज़न नहीं है इन ऑप्शंस के बारे में, कन्फ्यूज़न दूर हो गया ना सबका सब। और अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, हमारे पास यहाँ से क्या दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, नेक्स्ट क्वेश्चन में हम बोलते हैं यहाँ पर who among the following also known as Maharishi. तो महर्षि के नाम से किसको संबोधित किया जाता है, किसको महर्षि भी जो है वो कहा जाता है। अगर हम महर्षि की बात करें ना तो महर्षि कहा जाता है निकोलस रोरिक को। मैंने एन रोरिक ही यहाँ पर लिखा है क्योंकि एग्जामिनर ऐसा भी लिख सकता है तो आपको कन्फ्यूजन हो सकता है। ये जो रोरिक थे ना, ये कौन थे? आ, ये जो रोरिक थे ना, ये रोरिक रशियन पेंटर थे। कौन थे? रशियन पेंटर थे। और HIMACHAL PRADESH में ना रोरिक आर्ट गैलरी भी स्थित है। कहाँ पर स्थित है रोरिक आर्ट गैलरी? नग्गर में जो है ये रोरिक आर्ट गैलरी स्थित है। नग्गर में ही इस आर्ट गैलरी के साथ एक मंदिर भी जो है वो लगता है, वो है माता त्रिपुरा सुंदरी का मंदिर। ये मंदिर जो है वो पैगोडा आर्किटेक्ट स्टाइल में जो है वो बना हुआ है। ठीक है, ये सारी बातें आपने ध्यान रखनी है। मैंने इनके शॉर्ट्स भी डाले थे एक बार आपके साथ शेयर करने के लिए। अगर हम शोभा सिंह जी की बात करें तो ये भी पेंटर थे, अंद्रेटा में इनकी गैलरी स्थित है। अमृता शेरगिल की बात करें तो ये भी पेंटर थी, ठीक है, ये भी पेंटर थी। और अमृता शेरगिल के बारे में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि कहाँ पर इनका जन्म हुआ था। तो हंगरी बुदापेस्ट में जो था वो इनका जन्म हुआ था, ये आपने ध्यान रखना है। बुदापेस्ट में जो था वो इनका जन्म हुआ था, हंगरी कैपिटल है, ये भी पता होना चाहिए। तो अगर अब एक नंबर के क्वेश्चन में आपसे पूछ लिया जाए कि हंगरी की कैपिटल जो है वो कहाँ पर स्थित है, तो हंगरी की कैपिटल जो है वो बुदापेस्ट में स्थित है। आपको ये पता होना चाहिए कि हंगरी की कैपिटल कहाँ पर है, बुदापेस्ट में स्थित है। अच्छा, यहाँ की करेंसी क्या है? यहाँ की करेंसी ना थोड़ी सी अलग है, तो उस करेंसी को आप सुन लेना, लिख लेना चाहे अगर अच्छा लगे। देखो इसकी करेंसी क्या है, इसकी करेंसी है फ्रिंट, फ्रिंट करके इसकी करेंसी है, F O R I N T, forint करके इसकी करेंसी है। ठीक है, करेंसी ज़रूरी हो गई क्योंकि अलग सी है ना थोड़ी सी करेंसी। वैसे यूरोपियन कंट्रीज़ की करेंसी यूरो देखने को मिलती है, फ्रिंट इसकी करेंसी है, तो उसको आप ध्यान रखना। हमने अगर कोई कंट्री अभी हाल फिलहाल में पढ़ी है तो PAPER 1 की हम जो PAPER 1 की हमारी सीरीज़ है ना, अभ्यास सीरीज़, उसमें हम पढ़ चुके हैं। उसमें हमने कौन सी कंट्री जो था वो पढ़ी थी, हमने सऊदी अरबिया पढ़ी थी, रियाद जो है वो सऊदी अरबिया की कैपिटल है। हमने कतर पढ़ी थी, दोहा उसकी कैपिटल है। और हमने यूएई करेंसी, यूएई कंट्री भी जो था वो पढ़ी थी। अब आप बताएंगे यूएई की कैपिटल और यूएई की करेंसी जो है वो क्या है, ये हम पढ़ चुके हैं, तब मैं आपसे पूछ रहा हूँ। चलें जी, अगला क्वेश्चन देखते हैं। हमारे पास क्या पूछा गया है यहाँ पर। Next question statement based question है हमारे पास। बोलते हैं consider the following statements and choose the correct answer. हमारे पास कुछ स्टेटमेंट्स दी गई हैं, हमें एक स्टेटमेंट चुननी है और सही आंसर बताना है। बोलते हैं इन 1934 मंडी प्रजामंडल वॉज एस्टेब्लिश, कि मंडी प्रजामंडल की स्थापना जो था वो 1934 में की गई थी। दूसरा बोलते हैं Dalma wildlife sanctuary is located in Lahaul Spiti की डालमा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो लाहौल स्पीति में स्थित है। पहली स्टेटमेंट से स्टार्ट करते हैं। तो देखो भाई, मंडी का जो प्रजामंडल था ना वो 1934 में स्थापित नहीं हुआ था। आपने पढ़ा है 1936, 1936 में यहाँ पर प्रजामंडल जो था वो स्थापित किया गया था। ये आपने पढ़ लिया। आपने पढ़ा है 1939 यहाँ पर सिरमौर में प्रजामंडल स्थापित हुआ। आपने पढ़ा है 1939 में ही कुनिहार में भी प्रजामंडल स्थापित किया गया था, तो वो तो आपने पढ़ रखे हैं। अभी ये क्वेश्चन क्लियर हो गया, इसकी स्टेटमेंट्स क्लियर होगी। पहली स्टेटमेंट हमारे पास गलत है। दूसरी है Dalma wildlife sanctuary is located in Lahaul Spiti की डालमा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है वो लाहौल स्पीति में जो है वो स्थित है। अच्छा, लाहौल स्पीति की वाइल्ड लाइफ सेंचुरी मैंने आपको बताई थी किब्बर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जो सबसे बड़ी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। अरे भाई, लाहौल स्पीति में वही वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, बहुत ज़्यादा कंफ्यूज मत हो जाइए। ये डालमा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हिलमा HIMACHAL PRADESH में है ही नहीं। अगर आपने कहीं पर पढ़ी होगी डालमा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी तो वो कहाँ पर पढ़ी है मैं बताता हूँ अभी। ये इसका आंसर देखिए, option D none of these इसका सही आंसर हो जाएगा। बात करते हैं डालमा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी आपने कहाँ पर पढ़ी है। अरे ये डालमा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी ना झारखंड में करके स्थित है। कहाँ पर स्थित है? झारखंड में करके स्थित है, ये आपने ध्यान रखना है। इसकी स्थापना 1975 में जो था वो की गई थी। ये क्वेश्चन बन गया आपके पास नेशनल इंटरनेशनल अफेयर का, तो साथ साथ में HP GK तो हो रही है, परंतु नेशनल इंटरनेशनल अफेयर भी रिवाइज हो रहा है। एक और बात, एचएस का रिजल्ट जो है वो आ चुका है, एचएस का रिजल्ट आ चुका है और अगली एडवर्टीजमेंट मोस्ट एक्सपेक्टेड है कि ALLIED SERVICES की जो है वो होगी। अगर ALLIED SERVICES के लिए आप तैयारी कर रहे हैं ना तो TEST SERIES हम ऑलरेडी चला चुके हैं, उसके लिए TEST SERIES का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अगर एलाइड की TEST SERIES भी आपको अवेल करनी है ना तो यूपीआई करना होगा तो अवॉइड करना, कार्ड से आप वहां पर पेमेंट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और यूपीआई के लिए आप हमें ईमेल कर देना, ईमेल आपको TELEGRAM चैनल पर हमारे मिल जाएगी। ये छोटे छोटे इश्यूज़ हैं ना, ये चलते रहते हैं, वो पेमेंट पार्टनर्स की ओर से चलते रहते हैं, वो दिक्कत नहीं है। मेन मकसद क्या है, मेन मकसद तो ये है कि कैसे जो है वो सिलेक्शन फाइनल होगी, और फाइनल सिलेक्शन के लिए ना हर एक कदम जो है हम आगे पीछे देखकर जो है वो बढ़ा रहे हैं कि पीछे क्या आया था और आगे क्या आ सकता है exam में, उस तरह से जो है हम आगे कदम बढ़ा रहे हैं। ये आप क्वेश्चन देखिए जी, क्वेश्चन आपके लिए क्या पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा गया है आपसे, बोलते हैं which raja of Mandi was held captive by Maharaja Sansar Chand of Kangra. की मंडी के किस राजा को जो था वो कांगड़ा के राजा संसार चंद के द्वारा बंदी बनाकर रखा गया था। राजा थे मंडी के, बंदी बना लिया गया कांगड़ा के राजा संसार चंद ने। पूरा आपने कमेंट करके बताना है कि कौन से राजा थे, कहाँ पर बंदी बनाकर रखा गया था और किस तरह से आज़ाद हुए थे, क्योंकि लास्ट एडिशन में मैंने आपको सारा बताया हुआ है। TELEGRAM पर कैसे ज्वाइन करेंगे, TELEGRAM पर ज्वाइन करने के लिए अपने TELEGRAM से at the rate all exam thirty one करके सर्च करना, TELEGRAM चैनल आपको मिल जाएगा। TELEGRAM चैनल पर आपको हमारा WhatsApp GROUP का लिंक मिल जाएगा, TEST SERIES का लिंक मिल जाएगा, जो भी exam पॉइंट ऑफ व्यू ज़रूरी होता है वो आपको सबसे पहले जो है वो TELEGRAM पर मिल जाता है। तो आज के इस VIDEO में इतना ही है। That's all for today. Thank you, thank you very much for watching and listening it very patiently.